अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैं अपने व्यूअर्स के लिए लेके आई हूँ सफ़ेद चनों की टिक्कियाँ जो कि रमज़ान स्पेशल हैं और बहुत ही मज़े की बनती हैं। मैंने इनको बॉयल राइस के साथ सर्व किया है, इससे इसका टेस्ट बहुत ही यूनिक आता है। I hope आपने इसको इससे पहले ट्राई नहीं किया होगा, तो जल्दी से जाइए अपने किचन में और इसको बनाएं और मज़े से खाएं। तो देखते हैं कि इसको कैसे बनाना है। तो विदाउट डिले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने लिए हैं आधा किलो चने जिनको मैंने रात में भिगो के रख दिया था। अब आप देख सकते हैं कि किस कदर अच्छे से फूल चुके हैं। आइए अब हम इसको बॉईल करते हैं। बॉईल करने के लिए मैंने पानी चढ़ा दिया था जिसको हम थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं। अब हम इसमें चने शामिल करेंगे। चनों का पानी भी मैंने पहले ही निकाल लिया है। चने भी मैंने इसमें शामिल कर दिए हैं। अब मैं इसको थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी, उसके बाद मैं इसको कवर करती हूँ। चनों को हमें थोड़ा ज़्यादा ही बॉईल करना है, बाद में हमें इसको कूटने में आसानी होगी। अब हम इसके कील के उठने का इंतज़ार करेंगे क्योंकि हमें टाइम इसके बाद ही काउंट करना है। तो आप देखिए कि कील उठ चुका है। इसके बाद मैं इसको 20 मिनट के लिए कुक करूँगी ताकि चने हमारे अच्छे से गल जाएं। अब मैं इसको आपके सामने ही खोल रही हूँ और देखिए कि चने हमारे कितने अच्छे तरीके से बॉयल हो चुके हैं। ये देखें, बहुत अच्छे तरीके से गल चुके हैं। अब मैं इनका पानी निकाल लेती हूँ। पानी निकाल लेने के बाद मैं इसमें डालूँगी पाँच अदद आलू। मेरे पास छोटे थे इसलिए मैंने पाँच डाले हैं, आप तीन डाल दें अगर आपके पास बड़े हैं तो। इसको मैंने अच्छे तरीके से दोनों चीज़ों को कूट लिया है। इसके बाद मैं इसमें मसाले डाल देती हूँ। दो चम्मच मैंने इसमें डाला है धनिया पाउडर, दो चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है मैंने। साथ में इसमें मैंने डाला है एक चम्मच नमक भर के डाल दिया है मैंने इसमें। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच भर के मैंने इसमें चाट मसाला शामिल किया है, एक चुटकी हल्दी पाउडर और तीन से चार हरी मिर्चें जिनको मैंने बारीक कट कर लिया है। इसके बाद मैंने इसमें डाला है एक अदद अंडा, इसको भी मैं इसमें डाल देती हूँ। अब मैं इसको मिक्स बाद में करूँगी, पहले मैं अपने मिक्सचर का आपको टेक्सचर दिखाती हूँ कि किस कदर थिक है। ये देखिए, ये बहुत ही थिक सा टेक्सचर है इसका। तो आइए अब मैं इसको मिक्स करती हूँ और आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मिक्स हो चुका है अच्छे से। अभी भी उसी तरीके से थिक है, हमें हाथों पे ऑयल लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। मैं ऐसे ही आपके सामने मसाला उठा रही हूँ हाथ में थोड़ा सा।
अब हम इसकी टिक्की बना लेते हैं। तो देखिए, बाकी मैं ऑफ़ कैमरा बना लेती हूँ और फिर आती हूँ। ये देखिए, आधा किलो चने से कितने ज़्यादा सी टिक्कियाँ बन के तैयार हुई हैं। अब हम इसको फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने पैन चढ़ा लिया है चूल्हे पे और मैं इसमें साथ में ही ऑयल डाल देती हूँ। ऑयल को गरम करेंगे अच्छे से, उसके बाद ही हम इसमें टिक्की शामिल करेंगे। तो चलें ऑयल के गरम करने का वेट करते हैं। साथ में मैंने अंडा ले लिया है, इसको मैंने अच्छे से फेंट लिया है, तब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है। टिक्की को अच्छे तरीके से इसमें हम कोट करेंगे। अंडे को अच्छे से कोट करें, उसके बाद ही इसको ऑयल में डालें। तो ऑयल चेक कर लेते हैं, ऑयल हमारा गर्म है। अब मैं इसमें टिक्की डाल देती हूँ। ये देखिए, मैंने इसमें एक टिक्की डाल दी है, बाकी भी मैं इसी तरीके से इसमें डाल दूँगी। अब हम इसको अच्छे तरीके से एक साइड को कुक करेंगे। एक साइड हमारी अच्छे से कुक्ड है, अब हम इसको टर्न करते हैं और दूसरी साइड को भी इसी तरीके से कुक करेंगे। बाकी भी ऐसे ही टर्न कर लेते हैं। देखिए, हमारी टिक्कियाँ जो हैं अच्छे से टर्न हो चुकी हैं और इसको हम कुक कर रहे हैं। ये देखिए, अब मैं आपको निकाल के इसको दिखाती हूँ इसकी ओवरऑल लुक। तो चलें सर्व करते हैं। ये देखिए, मेरी टिक्कियाँ जो हैं बहुत ही मज़े की तैयार हुई थी। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।